तो दोस्तो ये है सिसी जई एलेक्ट्रिकल इंपोर्टन्ट एमसी क्यू का पार्ट नाइन और इसके पहले आठ पार्ट आ चुके हैं और सब में 20-20 कोश्चन कवर किये गए तो टोटल 160 कोश्चन हमने कवर कर लिए दोस्तो यदि आपने ये पार्ट नहीं देखें तो आप ज़रूर देख लिए और दोस्तो आपने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिए पीक्यार्टिकल इंजिनिंग और यदि आप इस वीडियो की लिए पीडियाफ चाहते हैं और यदि पुराने वीडियो की पीडियाफ चाहते हैं नोडिफिकेशन चाहते हैं तो आप टेलिग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं इस पीडियाफ को और उसकी लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में वह दूस्तों तो शुरू करते हैं विवारा कासे काणी हम्मारा क्या वूला है वीााइश हय विट फॉलोवींग एर टाइप्स सब्सक्रिप सपोलॉवींग आर्दि टाइप्स ऑसिस्टम इन से कौनकौन से को स्वैख आकसे अर्थ हैं बताना में वायर अर्थिंग तो दोस्तों आप सभी जानते होंगे वाइर इर्थिंग में क्या अर्थिंग का टाइप है और प्लेटर थिंग भी है तो सही अंसर क्या हो जाएगा अल ओफ दीज कुस्चिन नमबर सेकेंड क्या वहला है अल्टर नेटर इजिए तो जने अल्टर इटर इज तो जनेड बोथ AC औ दीजी डीची लाइट अनर्जी असी राइट असर इसे अल्टर इसकाई जनेट गली यूज़ता है असी नेक्स Q3 working voltage of medium grade cable is working voltage of medium grade cable is 500 volt 650 volt 100 volt 400 right answer is 650 volt question number four question number four is suitable for the transmission line low voltage high ultra high voltage both ultra and high voltage extra voltage तो दोस्तों जो महोर रिले होती है इसको हम एड्मेटेंस एड्मेटेंस रिले भी बोलते हैं किसे के लिए यूज होती है बोथ अल्ट्रा एंड एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज तलब लॉंग लाइन के लिए यूज होती है हमेसा ठीक दोस्तों एक रिले होती है आपकी रियक्टेंस रिले कि रियक्टेंस रिले यूज होती है हमार की 100 होड स हट्रा्णशन यसे लाइन के लिए है ठीक है और एक होती है आपकी इंप्रेंस देख इंपरेंस रिले यूज हुर्ष होती है मीडियमे ट्रांस्मेसेलाइन के लिए थीक है नेक्सिर नमर है फाइब है इवेस ओफ descended इस दीवेस ओफ 17 सहबली डोप्ट evacologically डोप्ट not capped lightly इंसर इस lightly BJT का जो बेस होता है वो और कैसे बोप्ट होता है lightly डोप्ट होता है Next question number six in an air blast circuit breaker in an air blast circuit breaker why is compressed air used air blast circuit breaker होते हैं जो इनमें हम compressed air के use क्यों करते हैं closing the context cooling the circuit breaker quenching the arc opening the context right answer is quenching the arc question number seven filament in an incandescent lamp is made of copper wire nichrome wire fuse wire tungsten wire right answer is tungsten wire question number question number eight a coil of 600 ton and resistance of 20 ohm is bound uniformly over a steel ring of mean circumference 30 centimeters and cross-sectional area 9 mm 9 cm square if the relative probability of the ring is 1600 find the value of reluctance to my reluctance key value बताने दोस्तों formula क्या होदा reluctance का एल अपॉन्ट रिलेटिब अपर मिल्टी एंड एफ्स्टिल्यूट पर मिल्टी और यहां पर हमें 10 to the power minus 7 ठीक है यह है दोस्तों यह देख लिए जाओ कि इसमें आपको वैली पुट कर देनी है और राइट आंसर आपको मिल जाएगा ठीक है दोस्तों तो इसका राइट आंसर क्या आएगा कि बन पॉइंट सिक्स फाइब सेवर इंटेंट टुडिवावर फाइब ओप्शन एक है साइए इसका ठीक है आप केल्कुलेट कर लिए फॉर्मुला इसमें देर रख था है कुश्चिन नमबर नाइन दी फुल फॉर्म ऑफ एसी एसार इस फुल फॉर्म ऑफ एसी एसार अटा килकली है कफ़ल मजिए का ओविफोर्सण वेनकेटर इसटेल रिएनफ़ोर्स या ओल गाप दिस इस हैं नियुब मेड़न श्कीर रिपोर्स तरह करते हैं ओम से से या म्यू से या फिर गामा से शरी लेम्डा से तो किसे दिनोट करते हैं हम इसको लेम्डा से नेक्स्ट कुश्चिन नमबर 11 पावर इस ट्रांस्मिंटेड ओवर ट्रांस्मिसल लाइन उन हाई वोल्टेज भी कॉस me current is reduced efficiency is reduced conductor cost is reduced both conductor cost is reduced and efficiency is increased right answer is both conductor cost is reduced and efficiency is increased question number 12 what is the primary function of Chuck in a tough uh light circuit your tip light circuit में चोक का primary function होता है वो क्या होता है दोस्तों लिमर्दी starting current लिमर्दी current after starting heat up the filament या induced high voltage दोस्तों इन चोक क्या करता है very high voltage some provide कराता कब initial stage में ताकि ट्यूबलाइट ग्लोव हो सके है ठीक दोस्तों नेक्स्ट कुछ number 13 what is the purpose of shading coil in a shaded pole motor reduce rotational losses produce rotating magnetic field reduce friction losses yeah reduce rough commutation right answer is produced rotating field question number 14 a pnpn diode is may be made of any semiconductor is always made of germanium may be made of either silicon or germanium is always made of silicon दोस्तों जो pnpn conductor और डायोड होता है वो कौनसे डायोड होता है शॉकली डायोड होता है कौनसे डायोड होता है यूक्से नमबर 15 the rotor current frequency in a slip ring induction motor depends on rotor current frequency in a slip ring induction motor depends on amount of slip inductive reactance rotor inductor या फिर rotor conductor तो दोस्तों जो frequency होती है f r formula क्या होता है s into f किस पर डिपन करती है slipper amount of slip next question number 16 magnetic pressure which set up to tends to set of flux in a magnetic circuit is called magnetic field cross magnetization demagnetization yeah magnetic motive force magneto motive force right answer is magnet motive force question number 17 during raceway wiring during raceway wiring which color wire is always used for neutral connection during raceway wiring which color wire is always used for neutral connections red white either green or white green right answer is white black red and blue are used for hot wires white is used for neutral wire in raceway wiring brown orange and yellow are used for hot wire wire and gray is used as neutral wire in 277 by 480 volt for grounding regardless of the voltage green or wear wire is used question number 18 a ceiling rose ceiling rose is used to take supply for a and portable equipment fluorescent lamp electric iron heater of 2,000 volt right answer is portable equipment so sorry fluorescent lamp fluorescent lamp question number 19 the thyristor is turn off when the anode anode current falls below holding current latching current forward current or break over current the right answer is holding current question number 20 the last video last question of the video in India what is the frequency of the AC power line and this power line voltage voltage is very simple question in India what is the frequency of the 50 Hertz which means the 50 Hertz which means the 50 Hertz and the clear answer is that दोस्तों ये थे थे पार्ट 9 के 20 question आपको आपको आई होपको आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वादी पसंद आया हो तो लाइक करिए ठीक है शेयर करिए और आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजए ठीक है ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिसन आपको मिल जा और कोई वीडियो मिस नहों तो दो स्टों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में